नमस्कार मैं हूँ आदित्य और आप देख रहे हैं नुकपोश्ट.com इस बक्त मैं अपने गाउं के तलाब के पासुआ हूँ और हमारे पीछे जो देख रहे हैं इस तलाब में आप आराम से चौका और छक्का जम सकते हैं यहाँ पर फुटबॉल की दो टीमें आराम से खेल सकती हैं आप गिल्ली डंटा भी खेल सकते हैं और मैराथन दोड भी आराम से इस तलाब में हो सकता है क्योंकि अब यह तलाब नहीं रहा यह एक मैदान बन गया है आप देखे कि जिस तलाब में पानी होनी चाहिए थी वहाँ पर दरारें पड़ गई हैं और यह दरारें चीक चीक कर सरकार के निकम्मेपन का सबूत दे रही है यहाँ पे चारो तरफ जो पेड दिखाए दे रहा है आपको इस पेड पर बहुत सुंदर पक्छी हुआ करते थे लेकिन वो पक्छी कहीं गुम हो गये हैं या कहीं रूट कर चले गये हैं आप देखे तस्वीरों में यह पीपल का पेड जो आपको दिख रहा है पीपल का पेड कितना खुशूरत है इस पेड पर साइवेरियन क्रेन नाम का पक्छी रहा करता था जो कि रूट से प्रवास के लिए आते हैं लेकिन यह पक्छी रूट कर यहां से चले गए क्योंकि उन्हें यहां पर पानी नहीं है पानी नहीं तो उन्हें भोजन नहीं है लोग यहाँ पर मवेशी चराने के लिए आते थे लेकिन दूर दूर तक कहीं लोग हमें नहीं दीख रहे हैं क्योंकि यहाँ पर पानी नहीं है मवेशियों को पिलाने के लिए पानी नहीं है तो पूरी तरीके से जो एक तलाब की जो भूमिका होती है वो यहाँ पर चकना चूर होती नजर आ रही है पूरी तरह से यहाँ पर सरकार की जो जबाब दे ही है वो होनी चाहिए लेकिन कुछ नहीं है एक तलाब मैदान बन कर रहा गया है सूखी दरारे चिक चिक कर सरकार के निकम्मेपन का सबूत दे रही है आप देखे कि यह तलाब के जो बाहर का जो रास्ता है वो है यहां से लोग अपने बह्यार और खेद की तरफ जाते हैं कुछ लड़के हैं हमारे साथ क्या हो रहा है यहां पर कि यह तो तलाब में पानी नहीं है तो तलाब में पानी होती होते तो फिर मज़ा और होता उसका सरकार सरकार को क्या करना चाहिए इसमें राता तो और कुछ भी मज़ा था यह बताई आप पानी आता है पानी यह ज़िदी तलाव में पानी होता जो आपके गवह में जितने भी तलाब है उसमें पानी होते तो तो पूरे बेवस्था का जो चकना चूर हुआ है यहां पर तो सरकार की जबाब दही होती है तालाब में पानी ने उन्होंने घड़ाई इसको ख़ुदाई अच्छे से करता इसका संरक्षन करता अधाई होता है तो पानी नहीं होने से आप लोग को क्या क्या नुक्सान हो रहा है यह पानी होता यह पर कहीं नमी मिलता इस पेड को आप देखिए कि अस्थानिये लोगों की जो नाराजगी है वो साफ हमें दिखाई दे रहे हैं लड़कों का कहना आप देखिए कि यह नए लड़के हैं फिर भी इने पता है कि एक तलाब की भूमिका कितनी होती है इनकों जिनल हैं वो सुख गये हैं पक्षियों और पसु को पीने के लिए पानी नहीं है और किरिसी के लिए पानी नहीं है तमाम तरह की जो समस्या है वो हमें यहां पर दिखाई दे रही है लेकिन आप देखिए कि ग्रामी ना इस्तर पर सरकार क्या करती है सरकार बड़े-बड़े सहरों को चमकाने और स्मार्ट सिटी की बात करती ह लेकिन क्या सरकार ने कभी सोचा है कि गौँ को भी smart बनाया जाए जो किसान खून पसीना एक करके मेनत करके अनाज उप जाते हैं और बड़े घरों में बड़े सहरों में लोग खाते हैं या देश चलता है उसी किसान के बदोलत, क्या उस किसान का पेट भरने के लिए, क्या उस किसान को जिंदा रखने के लिए सरकार ने कुछ किया है, क्या, तलाब की सुखी दराने, साब तोर से कह रही है, कि सरकार निकम्मी और किसानों के लिए ये कुछ नहीं करती है, जो पर परियावरन को लेकर या फिर किसानी को लेकर या फिर अस्थानी समस्याओं को लेकर इसाब तोर से कहा कि पानी की जो समस्या है वो गंभीर समस्या है क्रिसी चौपट हो गया है किसानों को जो है कापी मसकत करना पड़ रहा है और ट्यूब बेल जो है वो सुग गया है तो किस झाल